पब्लिक टीवी आपकी आवाद अश्रफी मेरिज हौल मोती बाग मुरादवाद में खतीव आजम मुरादवाद हजरत मुफ्ती मुहम्मद मुस्तजाव हुसेन कादरी नवाज तरावी में छे सिपारे रोजाना सुना रहे थे ग्यारा मही मताविक पाच रमजान शरीप को कुरान करीम मुकमल हुआ इस मौके पर खिताफ करते हुए मुस्तिजाव हुसेन कदरी ने कहा जो बंदा रमजान शरीप में पूरे अद्व एहतराम के साथ रोजे रखेगा और कुरान करीम सुनेगा तो कल मैदान कयामत में रमजान वो कुरान दोनों बंदे की सिफारिश करेंगे और अल्ला ताला कबूल फर्माएंगे आखिर में मुस्तिजाव हुसेन कादरी ने दूआ फर्माई और जारों की तदात में मौजूद नवाजियों ने आमीन आमीन की सदाएं बुलंद की नवाजे तरावी के इंतिजाम में हाजी आलंग अश्रफी ब्रियानी वाले फहीम अश्रफी नईम बावा अश्रफी आरीफ सिद्धीगी सवाहत हुसेन उरुफ शबूर नाजीम कुरेशी नासिर चौदरी पेश पेश रहे कि अरुक मीरा में पोरंगे में हैं मौट के साथ रहे हैं अदब के साथ रहे nation में परेशानी नहों been my घुशित चाहिं से हथी यदियूत कि मुझे याद आ रहा है जहां तक मेरे यादास काम कर रही है वे गालेबन kan mahrap देखिए इस साल मैंने अश्राफ मेरे लिखाल में पुरान करीम सुनाया आज पुरान करीम कमल हुआ अब जहां तक अगले साल की बात है तो अल्ला जाने इसका रसूल जाने या पर यह हमारे हाजी आलम साथ यहां मौजूल है कि बहां के करदा थर्दा बहां के मालिक के यह सब कुछ यही है तो इनी के दावत पर मैंने इस साल मालिक है जैसा भी माझाल है अगले साल की दा मालिक है जैसे हमादा में इस मौकिए पर एजलस फैल्मी को दूर करना चाहूंगा अकसर और बेश्टर ऐसा होता है जो लोग 5 वाल सुनते हैं चपारे सुनते हैं तो बारे सुनते हैं कि अज हमारा कुरान करीम मकामल हो गया आज हमक्त आम हो Shout Ahora है ऐता है जेशाक वह फारिए है pure山 होई है एक संत से एक तृणकर में कमन बाकीं है को पूरे महीने उनको नमादे तरावी अदा करें चाहे वो पांच पारे वाले हूँ चाहे तीन पारे वाले हूँ चाहे दो पारे वाले हूँ चाहे वो डिर्ड पारे वाला ही क्यों ना 22 दिन के बाद ही वो ये नी सुचेगा कि मैं आदाज हूँ बेशक उसका पुरानी करीम पूरा हो जाएगा लेकिन नमादे तरावी तो उसे आखिर तक पढ़नी ही पढ़नी है जब तक उईत का चांगा